हेलो स्टूडेंट, मैं पवन भमोरिया उड़ान डिजिटल के प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूँ। आज हम लेके आए हैं विद्युत रसायन का सेकंड पार्ट। कुछ ऑब्जेक्टिव बच गए थे कल, तो उसको हम कंप्लीट करेंगे। कल हमने उसके <clears throat> फिल इन द ब्लैंक्स और वन वर्ड देख लिए थे, तो उसके आगे जो भी क्वेश्चन है उसको हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, सही विकल्प पर चुनकर लिखिए। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन है इसका, सेल स्थिरांक क्या है? The cell constant is what. तो कल मैंने डिस्कस किया था कि सेल कांस्टेंट जो होता है वो G is equal to L by A होता है। एल क्या होता है? डिस्टेंस बिटवीन इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड के बीच की दूरी होती है। और ए क्या होता है? ए जो है वो इलेक्ट्रोड का एरिया क्रॉस सेक्शन होता है, मतलब अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। तो एल बाय ए जो है वो सही आंसर होगा इसका। तो यहाँ पर एल बाय ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन विद्युत का सुचालक नहीं है? Which of the following is not a good conductor of electricity. तो गुड कंडक्टर कौन नहीं है? यहाँ पर अलग-अलग ऑप्शन दिए हैं। फर्स्ट ऑप्शन है, अगर देखें तो N A C L aqueous, A Q लिखना था, ई क्यू लिख गया है। तो एक्वस का मतलब जलीय विलयन एन ए सी एल का, तो एन ए सी एल का जलीय विलयन विद्युत का चालक होता है। एन ए सी एल ठोस अवस्था में, एन ए सी एल जो होता है वो ठोस अवस्था में धारा नहीं प्रवाहित करता है। एन ए सी एल मेल्ट अवस्था में, मेल्ट अवस्था में करंट फ्लो करता है। और ए जी जो है वो इलेक्ट्रिसिटी का एक गुड कंडक्टर होता है। तो इसका आंसर होगा एन ए सी एल जो है वो इलेक्ट्रिसिटी का गुड कंडक्टर नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विलयन के प्रतिरोध को निम्न में से किससे गुणा करने पर सेल स्थिरांक प्राप्त होता है? तो यहाँ पर ऑप्शन दिया है विशिष्ट चालकता, मोलर चालकता, तुल्यांकी चालकता, इनमें से कोई नहीं। The cell constant is obtained by multiplying the resistance of the solution by which of the following. Answer है specific conductivity, molar conductivity, equivalent conductivity and none of them. तो अगर हम सेल कांस्टेंट का फार्मूले की बात करें तो हमने पढ़ा है R is equal to rho L by A, और रो एल बाय ए होता है। अगर हम यहाँ से रो की वैल्यू फाइंड करना चाहे तो रो इज इक्वल टू हो जाएगा one by R, sorry R A by L, और रो को हम बोलते हैं one by K is equal to R into A by L. इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो एल बाय ए इधर आ जाएगा, आर आ जाएगा, इंटू क्या आ जाएगा के। तो रेजिस्टेंस में अगर हम स्पेसिफिक कंडक्टिविटी से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमको क्या मिलेगा, हमारा <clears throat> सेल कांस्टेंट। तो इसी टाइप से यहाँ पर हमको आंसर पुट करना पड़ेगा विशिष्ट चालकता। तो स्पेसिफिक कंडक्टिविटी से अगर हम रेजिस्टेंस में मल्टीप्लाई कर देते तो हमको सेल कांस्टेंट मिलता है, cell constant L by A.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक विद्युत अपघट्य विलयन की तुल्यांकी चालकता में तनुकरण द्वारा वृद्धि का कारण क्या है? तो चालकता जो है, कंडक्टिविटी जो है, इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी डाइल्यूशन के साथ इंक्रीज होती है। तो इंक्रीज क्यों होती है, तो उसका आपको रीजन बताना है। आयनिक आकर्षण के कारण, अगर आयनों का अट्रैक्शन इंक्रीज होगा तो, तो जो कंडक्टिविटी है वो तो डिक्रीज होगी। आणविक आकर्षण, कोई भी इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स हो या आयनिक अट्रैक्शन हो, दोनों में जो कंडक्टिविटी है वो डिक्रीज होती है। संगुणन हो मतलब <clears throat> एसोसिएशन हो तो भी जो कंडक्टिविटी डिक्रीज होती है। तो एक ही रीजन है डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन। अगर विद्युत अपघट्य के आयनन की मात्रा या आयनाइजेशन जो है वो इंक्रीज होगा तो कंडक्टिविटी भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी विलयन की विशिष्ट चालकता और प्रेक्षित चालकता समान है तो सेल स्थिरांक क्या होगा? अगर ये दोनों <clears throat> इक्वल होगी, कौन कौन सी conductivity, specific conductivity and observe conductivity, then L by A जो है उसकी वैल्यू होगी वन के इक्वल। तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा वन। तो याद रखेंगे अब conductivity, specific conductivity and observe conductivity जब भी इक्वल होती है तो cell constant L by A की वैल्यू वन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं, सेल स्थिरांक की इकाई। कल हमने बात की थी सेल स्थिरांक की इकाई की। कल <clears throat> अभी थोड़ी देर पहले भी हमने जी स्टार को देखा था, एल बाय ए होता है और एल सेंटीमीटर है और ए सेंटीमीटर स्क्वायर है। ये सेंटीमीटर से सेंटीमीटर को हम कैंसिल कर देंगे तो वन बाय सेंटीमीटर और सेंटीमीटर इनवर्स होगी सेल कांस्टेंट की यूनिट। तो unit of cell constant is centimetre inverse. Next question है, स्पेसिफिक कंडक्टिविटी विशिष्ट चालकता की यूनिट क्या होती है, इकाई क्या होती है? तो स्पेसिफिक कंडक्टिविटी की यूनिट कल मैंने आपको बताई थी, ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स होती है। ठीक है, के होता है कप्पा और ये kappa is equal to one by rho होता है। रो की यूनिट होती है ओम इंटू सेंटीमीटर और ओम इनवर्स ऊपर आएगा, सेंटीमीटर इनवर्स हो जाएगा तो यूनिट हो जाएगी ohm inverse centimetre inverse. B is right answer. Next question, question है, लोहे को संक्षारित होने से बचाने के लिए उस पर जिंक की कोटिंग की जाती है। Coating of zinc on iron to protect it from corrosion is called, इसको क्या कहा जाता है? तो कल हमने पढ़ा था कि लोहे पर जिंक की परत चढ़ाना क्या होता है, गैल्वेनीकरण होता है, गैल्वेनाइजेशन है। तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा गैल्वेनीकरण, गैल्वेनाइजेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये जो गैल्वेनाइजेशन है ये एक आईएमपी क्वेश्चन है, इसको आप टिक कर लीजिए, ये बार बार पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Saturated solution of KNO3 is used for making salt bridge become because salt bridge का यूज KNO3, salt bridge में हम KNO3 solution का यूज करते हैं। लवण सेतु बनाने के लिए KNO3 के संतृप्त विलयन का उपयोग किया जाता है। तो आपसे पूछा है कि क्यों किया जाता है, तो इसलिए किया जाता है कि जो हमारे K आयन और NO3 आयन है, ये दोनों की वेलोसिटी जो है इक्वल होती है और ऐसा होने से पोलराइजेशन नहीं होगा और इसलिए KNO3 का प्रयोग किया जाता है। The velocity of the both is almost equal, दोनों का वेग क्या होता है, बराबर होता है, इस कारण हम KNO3 सॉल्यूशन का यूज करते हैं सॉल्ट ब्रिज बनाने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुष्क सेलों में द्विध्रुवक का कार्य कौन करता है? Act as a dipole in dry cell. Dipole कौन होता है हमारे ड्राई सेल में? तो ड्राई सेल में हम MnO2 use करते हैं और MnO2 का क्या काम होता है? MnO2 जो हाइड्रोजन के कारण पोलराइजेशन होता है, पोलराइजेशन ऑफ हाइड्रोजन, उसको ये MnO2 स्टॉप करता है, प्रिवेंट करता है। तो डायपोल के फॉर्म में ड्राई सेल में हम किसका यूज करते हैं? MnO2 का। ये भी क्वेश्चन आया हुआ है MnO2 वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करंट जो होता है, इलेक्ट्रिसिटी जो होता है, उसका बेस्ट कंडक्टर कौन है? तो जो ऑप्शन दिए उनमें से अगर हमको बेस्ट सिलेक्ट करना है तो डायमंड, सिलिकॉन, कार्बन और ग्रेफाइट। तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा graphite is the best answer for the conductor of electricity. अगर यहाँ पर हम एजी यूज कर ले ऑप्शन में तो हमारा आंसर चेंज हो जाएगा, तब एजी हो जाएगा। इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर सबसे बेस्ट कंडक्टर एजी सिल्वर होता है, लेकिन जो ऑप्शन थे उसमें था ग्रेफाइट। एक रिएक्शन दी है SnCl2 plus twice HgCl, HgCl is equal to twice Hg2Cl2 plus SnCl4। ये क्रिया क्या कहलाती है? SnCl2 and HgCl2, this reaction is called what? तो ये जो रिएक्शन है इसको हम क्या बोलेंगे? अगर हम इस रिएक्शन को देखें तो इस रिएक्शन में यहाँ पर SnCl2 जो है वो SnCl4 में कन्वर्ट हो रहा है, it is called oxidation. And HgCl HgCl2 में कन्वर्ट हो रहा है, इट इज कॉल्ड रिडक्शन। और अगर दोनों को एक साथ हम ऐड कर दे then it is called redox reaction. तो यहाँ पर ऑक्सीकरण और अपचयन साथ साथ हो रहा है, इस कारण इस अभिक्रिया को हम रेडॉक्स रिएक्शन बोलेंगे। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, विलयन की चालकता निर्भर नहीं करती। The conductivity of a solution does not depend on. तो कंडक्टिविटी किस पर डिपेंड नहीं करती?
सांद्रण पर, सांद्रण पर मतलब कंसंट्रेशन पर तो करती है, टेम्परेचर पर करती है, विकिरण पर, रेडिएशन पर और प्रेशर पर। तो कौन सा ऐसा फैक्टर है जिस पर कंडक्टिविटी डिपेंड नहीं करती? तो कंडक्टिविटी जो है वो रेडिएशन विकिरण पर डिपेंड नहीं करती। विकिरण पर डिपेंड करने के लिए जो क्वांटिटी होती है वो रेट ऑफ रिएक्शन होती है, मतलब रेट ऑफ रिएक्शन रेडिएशन पर डिपेंड करता है। ये फार्मूला यहाँ पर राइट करना था, वो राइट नहीं कर पाए, तो इस कारण मैं आपको डायरेक्ट यहाँ पर ला बताता हूँ क्या है। The formula to find the electrochemical equivalent is, विद्युत रासायनिक तुल्यांक ज्ञात करने का सूत्र क्या है। तो अगर फेराडेज फर्स्ट लॉ आपने देखा हो तो इलेक्ट्रोड पर जो डिपॉजिट सब्सटेंट होता है वो जो डब्ल्यू होता है वो आई और टी या क्यू के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, और वहाँ पर हम यूज़ करते जब प्रोपोर्शनल साइन हटाते हैं तो कांस्टेंट जेड और यहाँ पर आएगा आई एंड टी, तो W is equal to Z I T होता है। और यहाँ से अगर हम फार्मूला जेड का राइट करना चाहें तो Z is equal to हो जाएगा W बाय आई टी, या फिर आपको मिल सकता है W बाय क्यू। तो ये है ये जो केमिकल <clears throat> के इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट फाइंड करने का फार्मूला। ये फर्स्ट लॉ पर बेस्ड है, Faraday's first law. Next question है, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड विभव कितना होता है? मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड पढ़ा है जिसकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, अलग-अलग इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल फाइंड करते हैं, और उसके लिए हमने इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है उसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल हमने कितना एज्यूम किया था, 0 वोल्ट। तो याद रखेंगे the potential of a standard hydrogen electrode cell is 0 volt. Most IMP question है, मोस्ट आईएमपी, आप इसको रट लीजिए, ये एग्जाम में दिखेगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी इलेक्ट्रोड का अपचयन विभव ज्ञात किया जाता है। The reduction potential of an electrode is determined by what? आपको अलग-अलग ऑप्शन दिए, गैस इक्वेशन, गैस इक्वेशन के थ्रू कर सकते क्या, Nernst equation, van der Waals equation, Arrhenius equation. तो हमने अगर इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की बात की है तो हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को फाइंड करने के लिए किसका यूज करते हैं, नर्न्स्ट इक्वेशन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहे में जंग लगने की क्रिया क्या है? लोहे पर जो कोरोजन होता है, रस्टिंग ऑफ आयरन जो है वो किसका एग्जाम्पल है? क्या ऑक्सीडेशन का है, क्या रिडक्शन का है, क्या ऑक्सीकरण का है, अपचयन का है, संक्षारण का है, कोरोजन का है, पॉलीमराइजेशन का है, बहुलीकरण का है। तो इसका जो बेस्ट आंसर है ये एक टाइप से क्या है, संक्षारण है, कोरोजन है। कोरोजन जो है उसका एग्जाम्पल होता है रस्टिंग ऑफ आयरन। अब नेक्स्ट हमारे पास सेकंड जो क्वेश्चन है वो है मैच द कॉलम। और ये जो मैच द कॉलम क्वेश्चन है इसमें एक छोटी सी मिस्टेक हुई है, हम इंग्लिश में राइट करना भूल गए, तो मैं यहाँ पर उसको मेंशन कर देता हूँ कि विशिष्ट चालकता, इसका मतलब है स्पेसिफिक कंडक्टिविटी।
कंडक्टिविटी। कुचालक का मतलब है इंसुलेटर। तुल्यांकी चालकता लैम्डा ई क्यू को कहा जाता है, इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी। विशिष्ट प्रतिरोध <clears throat> मतलब स्पेसिफिक रेजिस्टेंस रो को कहा जाता है, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस। मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड विभव, स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की बात कर रहे हैं हम, स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, ये है स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, ये है इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी। तो ये हमारे पास कुछ अलग-अलग ऑप्शन है। फर्स्ट है विशिष्ट चालकता, स्पेसिफिक कंडक्टिविटी, इनमें से हमको बेस्ट सिलेक्ट करना है। तो ये जो फिफ्थ है मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड विभव, स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, इसका पोटेंशियल कितना होता है? तो अगर हम बात करें तो कितना होता है, हमको पता होना चाहिए जीरो वोल्ट। तो फिफ्थ का तो जीरो वोल्ट आ जाएगा। अब उसके बाद हमको देखना है कि कुचालक इंसुलेटर जो है वो करंट फ्लो नहीं करता, तो अगर करंट फ्लो नहीं करता तो यहाँ पर आ जाएगा current does not flow current. Equivalent conductivity है, विशिष्ट प्रतिरोध है, तो अब इन दोनों और एक विशिष्ट चालकता है, तो चालकता या स्पेसिफिक कंडक्टिविटी, तो स्पेसिफिक कंडक्टिविटी की यूनिट होती है ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स। तो यहाँ पर अगर हमको कहीं दिख रहा है तो ये ऑप्शन होगा ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स, तो ये हो जाएगा फर्स्ट का। अब विशिष्ट प्रतिरोध जो होता है, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस जो होता है वो होता है ओम इंटू सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा फोर्थ नंबर का। अब जो रिमेनिंग है वो है हमारी इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी, और इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी की यूनिट होती है ओम इनवर्स सेंटीमीटर स्क्वायर और ग्राम इक्विवेलेंट माइनस वन, तो ये हो जाएगा हमारा थर्ड नंबर का। तो स्पेसिफिक कंडक्टिविटी के लिए हमने लिखा ohm inverse centimetre inverse, insulator जो है does not flow current. Third है इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी, इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी के लिए ये यूनिट होगी ohm inverse centimetre square equivalent minus one. विशिष्ट प्रतिरोध स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस के लिए क्या होगा ohm into centimetre, ohm into centimetre, और ये स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के लिए आएगा जीरो वोल्ट। इसी टाइप से एक और <clears throat> हमारे पास मैच द कॉलम है, और ये मैच द कॉलम जो है इसमें हम यूज़ करेंगे।
फिर से इसमें क्या है कि इंग्लिश में गिवन है तो हमको इसको पहले मैं हिंदी में एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ, फिर इंग्लिश में बात करेंगे हम। पहला है विशिष्ट चालकता। तो विशिष्ट चालकता विद्युत रासायनिक घटना है क्या, किसी एक चालक की एक घन सेंटीमीटर की चालकता है, तो ये इसका फर्स्ट आंसर होगा। विशिष्ट चालकता वन क्यूबिक सेंटीमीटर की चालकता को कहते हैं। विशिष्ट चालकता का मतलब बेटा क्या है, स्पेसिफिक कंडक्टिविटी। और स्पेसिफिक कंडक्टिविटी जो है वन क्यूबिक वॉल्यूम के <clears throat> कंडक्टेंस को हम बोलते हैं, ठीक है। तो volume of one cubic centimetre का जो भी कंडक्टेंस होता है वो होता है स्पेसिफिक कंडक्टेंस। सेकंड है ईंधन सेल। ईंधन सेल को बोला जाता है फ्यूल सेल। और फ्यूल सेल के बारे में आपने एक लाइन पढ़ी होगी कि इसकी जो एफिशिएंसी होती है वो हाईएस्ट होती है, और कितनी होती है अगर आपको याद हो तो सेवेंटी फोर परसेंट। यहाँ पर लिखा है अधिकतम दक्षता, इफिशियंसी क्या होगी इसकी, हाई होगी। तो हाई इफिशियंसी, हाई कितनी होती है, सेवेंटी फोर परसेंट। याद रखेंगे हाई इफिशियंसी, तो ये किसमें आ जाएगा, सेकंड में। थर्ड है सीसा संचायक सेल, लेड स्टोरेज बैटरी। और लेड स्टोरेज बैटरी में जो इलेक्ट्रोलाइट होता है वो कौन होता है, H two S O four होता है। तो हमारा थर्ड का आंसर होगा concentrate, sorry thirty eight percent H two S O four. Next जो फोर है वो है कोरोजन। ये बेटा लेड स्टोरेज बैटरी है, लेड स्टोरेज बैटरी। संक्षारण, संक्षारण क्या होता है, कोरोजन। कोरोजन के लिए अगर हम देखें तो ये एक इलेक्ट्रोकेमिकल फिनोमिना है, इलेक्ट्रोकेमिकल फिनोमिना, फिनोमिना। तो इसका आ जाएगा फोर्थ। एक फेराडे जो है वो वन फेराडे किसके इक्वल होता है, तो one farad is equal to nine six five double zero coulomb. तो यहाँ पर हम इसको नंबर देंगे फिफ्थ। फिफ्थ लास्ट जो बचा है वो है लोहे पर जिंक की परत चढ़ाना, coating of zinc on iron. Coating of zinc on iron is called galvanization. तो हमारा ये आंसर हो जाएगा गैल्वनाइजेशन। ये जो मैच द कॉलम है इतना इंपॉर्टेंट है कि मैं बोल रहा हूँ कि इसमें से एक क्वेश्चन जरूर आएगा, आप इसको अच्छे से देख ले। हो सकता है कि दो जो इस चैप्टर से टू मार्क्स का ऑब्जेक्टिव आएंगे, हो सकता है इसी में से दोनों आ जाए, इतना इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। एक फेराडे, संक्षारण, ये सब पूछा गया है, गैल्वनाइजेशन क्या है। तो आज का हमारा वीडियो यहीं तक था। Thank for watching. आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक इसको शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.